मेरे प्यारे देश्वाजियों नमस्कार आज फिर एक बार मन की बात के माध्यम से आप सभी कोटी-कोटी मेरे परिवार जनों से मिलने का आउसर मिला है मन की बात में आप सब का स्वागत है कुछ दिन पहले देश ने एक ऐसी उपलब्दी हासिल की है जो हम सभी को प्रेणा देती है भारत के सामर्थ के प्रती एक नया विश्वास जगाती है आप लोग क्रिकेट के मैदान पर टीम इंडिया के किसी बैट्समेंट की सेंचुरी सुनकर खुश होते होंगे लेकिन भारत ने एक और मैदान में सेंचुरी लगाई है और वो बहुत विशेष है इस महेने पांच तारीक को देश में यूनिकॉन की संख्या सो के आंकडे तक पहुँच गई है और आपको तो पताई है एक यूनिकॉन यानि कम से कम साड़े साथ हजार करोर रुपिय का स्टार्ट अप इन यूनिकॉन का कुल वैल्यूएशन तीन सो तीस बिलियन डॉलर यानि पचीस लाग करोड रुपियों से भी जादा है निस्चित रुप से ये बात हर भारतिय के लिए गर्व करने वाली बात है आपको यह जानकर भी हरानी होगी कि हमारे कुल यूनिकॉन में से 44, 44 पिछले साल बने थे इतना ही नहीं इस वर्ष के 3-4 महिने में 14 और नहीं उनिकॉन बन गए इसका मतलब यह हुआ कि ग्लोबल पैंडिमिक के इस दौर में भी हमारे स्टार्ट अप्स, वेल्थ और वेल्यू क्रियेट करते रहे इंजियन उनिकॉन का एवरेज एन्यूल ग्रोथ रेट USA, UK और अन्य कई देशों से भी ज़्यादा है एनालिस्ट का तो यह भी कहना है कि आने वाले वर्षों में इस संख्या में तेज उछाल देखने को मिलेगी एक अच्छी बात ये भी है कि हमारे यूनिकॉन्स डावर्षिफाइंग है ये इकॉमर्स, फिंटेक, एटेक, बायोटेक जैसे कही खेत्रों में काम कर रहे हैं एक और बात जिसे मैं ज़्यादा एहम मानता हूँ वो ये है कि स्टार्ट अप्स की दुनिया न्यू इंडिया की स्पिरिट को रिफ्लेक्ट कर रही है आज भारत का स्टार्ट अप एको सिस्टिम सिर्फ बड़े शहरों तक ही सिमित नहीं है छोटे छोटे शहरों और कस्मों से भी एंटर्प्रिनर सामने आ रहे हैं इससे पता चलता है कि भारत में जिसके पास इनोविटिव एडिया है वो वेल्थ क्रियेट कर सकता है साथियों देश की सफलता के पीशे देश की युवाशक्ति देश के टाइलेंट और सरकार सभी मिलकर के प्रयास कर रहे हैं हर किसी का योगदान है लेकिन इसमें एक और बात महत्वपूर्ण है वो है स्टार्ट अप बर्ड में राइट मेंटरिंग यानि सही मारदरशन एक अच्छा मेंटर स्टार्ट अप को नई उचायों तक ले जा सकता है वो फाउंडर्स को राइट डिसिजन के लिए हर तरह से गाइड कर सकता है मुझे इस बात का गर्व है कि भारत में ऐसे बहुत से मेंटर्स हैं जेनों ने स्टार्ट अप को आगे बढ़ाने के लिए खुद को समर्पिक कर दिया है स्रीधर वेंबुजी को हाली में पदमसमान मिला है पर खुद एक सफल एंटर्पिनर है लेकर अब उनों ने दूसरे एंटर्पिनर को एंटरूम करने का भी बीड़ा उठाया है स्रीधर जी ने अपना काम ग्रामेण इलाके से शुरू किया है वे ग्रामेण युवाओं को घाओं में ही रहकर एक शेत्र में कुछ करने के लिए प्रोटसाइद कर रहे हैं हमारे हां मदन पढ़ाकी जैसे लोग भी हैं जिनोंने रूरल एंटर्पिनर्स को बढ़ावा देने के लिए 2014 में वन ब्रीज नाम का प्लेटफर्म बनाया था आज वन ब्रीज दक्षिन और पुर्वी भारत के 45 से अधिक जीलों में मुझूद है इस से जुड़े 9000 से अधिक रूरल एंटर्पिनर्स ग्रामिन उपभोगताओं को अपनी सेवाई उपलब्द करा रहे हैं मेरा शैनोई जी भी ऐसी एक मिसाल है वो रूरल, ट्राइबल और डिसेबल यूद के लिए मारकेट लिंक स्किल ट्रेनिंग के ख्षेतर में उलेखनिय कारे कर रही है मैंने यहां तो कुछ ही नाम लिए है लेकिन आज हमारे बीच मैंटर्स की कमी नहीं है हमारे लिए यह बहुत प्रसनता की बात है कि स्टार्ट अफ के लिए आज देश में एक पूरा सपोर्ट सिस्टिम तैयार हो रहा है मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में हमें भारत के स्टार्ट अफ बुर्ड के प्रकति की नई उडान देखने को मिलेगी साथियों कुछ दिनों पहले मुझे एक ऐसी इंट्रेस्टिंग और अट्रेक्टिव चीज मिली जिसमें देश वास्चों की क्रियेटिविटी और उनके आर्टिस्टिक टैलेंट का रंग भरा है एक उपहार है जिसे तमिल नाड़ू के तंजावूर के एक सेल्फ हेल्फ ग्रूप ने मुझे बेजा है इस उपहार में भारतियता की सुगंध है और मात्रु शक्ति के आशिरवात मुझ पर उनके इसने की भी जलक है यह एक स्पेशल तंजावूर डॉल है जिसे जी आई टैग भी मिला हुआ है मैं तंजावूर सेल्फ हेल्फ ग्रूप को विशेश धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे स्थानिय संस्कृति में रचे बसे इस उपहार को भेजा वैसे साथियों यह तंजावूर डॉल जितनी खुपसूरत होती है उतनी ही खुपसूरती से यह महिला ससकते करण की नई गाथा भी लिख रही है तंजावूर में महिलाओं के सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स के स्टोर और कियोस्क भी खुल रहे हैं इसकी वेज़े से कितने ही गरीब परिवारों की जिन्दगी बदर गई है ऐसे कियोस्क और स्टोर्स की सहायता से महिलाओं अब अपने प्रोडक्ट ग्राहकों को सीधे बेच पा रही है इस पहल को तार गईगल कई विनई पोरुद कल विरप्पन अंगारी नाम दिया गया है खास बात यह है कि इस पहल से 22 सेल्फ हेल्फ ग्रूप जोड़े हुए है आपको यह भी जानकर अच्छा लगेगा कि महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूप महिला स्वयम सहायता समू के यह स्टोर तंजावूर में बहुत ही प्राइम लोकेशन पर खुले है इनकी देखरे की तुरी जिम्मेदारी भी महिलाएं उठा रही है यह महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूप तंजावूर डॉल और ब्रोंज लैंप जैसे जी आई प्रोड़क के अलावा खिलोने मेट और आर्टिफिशल ज्वैलरी भी बनाते है ऐसे स्टोर की वेज़े से जी एंडी क्राप के प्रोड़क की विक्री में भी काफी तेजी देखने को मिली है इस मुहिम की वजह से न केवल कारीगरों को बढ़ावा मिला है बलकि महिलाओं की आवदनी बढ़ने से उनका स्टरक्रिकार्ण भी हो रहा है मेरा मन की बात के सुर्ताओं से भी एक आगरह है आप अपने क्षेत्रों में ये पता लगाएं कि कौन से महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप काम कर रहे हैं उनके प्रोड़क्स के बारे में भी आप जानकारी जुटाएं और जादा से जादा इन उत्पादों को उप्योग में ऐसा करके आप सेल्फ हेल्प ग्रूप की आए बढ़ाने में तो मदद करेंगे ही आत्मन निर्भर्थ भारत भियान को भी घर्ती देंगे साथियों हमारे देश में कई सारी भाषाओं लीप्य और बोलियों का सम्रुद खजाना है अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग पहनावा खान-पान और संस्कृती ये हमारी पहचान है ये डाइवर्सिटी ये विविदता एक राष्ट के रूप में हमें अधिक ससक्त क करती हैं और एक जूट रखती हैं इसी से जुड़ा एक बेहत प्रेरक उधार है एक बेटी कल्पना का जिसे मैं आप सभी के साथ साजा करना चाहता हूं उनका नाम कल्पना है लेनुगन का प्रयास एक भारत स्रेष्ट भारत की सच्ची भावना से भरा हुआ है दरसल करना ने हाली में करना टका में अपनी दस्वी की परिक्षा पास की है लेकिन उनकी सफरता की बेहत खास बात यह है कि कल्पना को कुछ समय पहले तक कंड़ा भाशा ही नहीं आती थी उन्होंने न सिर्क तीन महने में कंड़ा भाशा सीखी बलकि 92 नंबर भी विला करके उनके बारे में और भी कई बात ऐसी हैं जो आपको हैरान भी करेगी और प्रेरणा भी देगी कल्पना मुल रुप से उत्राखन के जोसी मटकी रहने वाली हैं वे पहले टीवी से पीडित रही थी और जो फे तीसरी कख्षा में थी तभी उनकी आँखों की रोशनी भी चल मारा कल्पना बाद में मैसुरू की रहने वाली प्रफेसर तारा मुर्ति के संपर्ग माई जिनोंने न सिर्व उन्हें प्रोसाइद किया बलकि हर तरह से उनकी मदद भी की आज वो अपनी महनत से हम सब के लिए एक उधार बन गई हैं मैं कल्पना को उनके होंसले के लिए बधाई देता हूं इसी तरह हमारे देश में कई ऐसे लोग भी हैं जो देश की भासाई विविद्रा को मजबूत करने का काम कर रहे हैं ऐसे ही एक साती है पस्चिम बंगाल में पुरूलिया के स्रिपति टूडू जी टूडू जी पुरूलिया की सिद्धो कानो बिरसा उन इन्वर्सिटी में संथाली भाषा की प्रफसर हैं उन्होंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी ओल्ड चिकी लिपी में देश के समिधान की कौपी तयार की हैं श्रिपति टूडू जी कहते हैं कि हमारा समिधान हमारे देश के हर एक नागरिक को उनके अधिकार और एक नागरिक को इससे परिचीत होना जरूरी है इसलिए उन्होंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी लिपी में संविधान की कौपी तयार करके भेट सोगात के रूप में दी हैं मैं स्रीपति जी की सोच और उनके प्रयासों की सराहना करता हूं ये एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना का जीवन्त उधारन है इस भावना को आगे बढ़ाने वाले ऐसे बहुत से प्रयासों के बारे में आपको एक भारत स्रेष्ट भारत की वेबसाइट पर भी जानकारी मिलेगी यहां आपको खान-पान, कला, संस्कृति, परियाटन समेथ ऐसे कई विश्व पर एक्टिविटीज के बारे में पता चलेगा आप इन एक्टिविटीज में हिस्व ही ले सकते हैं, इसे आपको अपने देश के बारे में जानकारी भी मिलेगी और आप देश की विविदता को मैसूस भी करेंगे मेरे प्यारे देशवास्यों इस समय हमारे देश में उत्राखन के चार धाम की पवित्र यात्रा चल रही है चार धाम और खास कर केदारनाथ में हर दीन हजारों की संख्या में सरधालू वहां पहुँच रहे हैं लोग अपनी चारधाम यात्रा के सुखत अनुभव शेर कर रहे हैं लेकिन मैंने ये भी देखा कि स्रधालू के दारनात में कुछ यात्रियों अद्वारा फैलाई जा रही गंदगी की वज़े से बहुत दुखी भी है सोशल मीडिया पर भी कई लोगों ने अपनी बात रखी है हम पवित्र यात्रा में जाएं और वहां गंदगी का धेर हो ये ठीक नहीं लेकिन साथियों इन सिकायतों के बीच कई अच्छी तस्विरे भी देखने को मिल रही है जहां स्रद्धा है वहां स्रजन और सकारात्मक्ता भी है कई स्रद्धालू ऐसे भी है जो बाबा केदार के धाम में दर्सन पुजन के साथ साथ स्वच्छता की साधना भी कर रहे हैं कोई अपने ठहरने के स्थान के पास सफाई कर रहा है तो कोई यात्रा मार से कुड़ा कच्रा साप कर रहा है स्वच्छ भारत अभ्यान की टीम के साथ मिलकर कई संस्ताय और स्वायू से भी संग्रण भी वहां काम कर रहे है साथियों हमारे हाँ जैसे तीर्थी यात्रा का महत्व होता है बैसे ही तीर्थ सेवा का भी महत्व बताया गया है और मैं तो ये भी कहूँगा तीर्थ सेवा के मिनार तीर्थ यात्रा भी अधुरी है देव भुमी उत्राखंड मैंसे कितने ही लोग है जो स्वच्छता और सेवा की साध्रा में लगे हुए है रूदर प्रयाग के रहने वाले स्रिमान मनोच बैंजवाल जी से भी आपको बहुत प्रेणा मिलेगी मनोच जी ने पिछले 25 वर्सों से परियावरण की देखरे कम बिड़ा उठा रखा है वो स्वच्छता की मुहिम चलाने के साथ ही पवित्र स्थलों को प्लाष्टिक मुक्त करने में भी जूटे रहते हैं वहीं गुप्त कासी में रहने वाले सुरेंद्र बगवारी जी ने भी स्वच्छता को अपना जीवन मंत्र बना लिया है वो गुप्त कासी में नियमित रुप से सफाई कारकम चलाते हैं और मुझे पता चला है किसे अभ्यान का ना भी उन्होंने मन की बात रख लिया है। भरा भरा वन तयार कर दिया है। साथियों ऐसे ही लोगों के पहासों से देवभुमी और तिर्थों की वो देविय अनुभुती बनी हुई हैं जैसे अनुभव करने के लिए हम बहां जाते हैं। इस देवत्व और आध्धात्मिक्ता को बनाए रखने की जिम्मेदारी हमारी भी तो है। अभी हमारे देश में चारधाम यात्रा के साथ साथ आने वाले समय में अमरनाथ यात्रा, पंधरपूर यात्रा और जगनाथ यात्रा जैसे कई यात्राएं होगी। सावन माज पर दो शायद हर गाउं में कोई मेला लगता है। साथियों हम जहां कहीं भी जाएं इन तीरत ख्षेत्रों की गरिमया बनी रहें, सुचीता, साफसफाई, एक पवित्र भातावरन हमें इसे कभी नहीं भूलना है। उसे जरूर बनाए रखें और इसलिए जरूरी हैं कि हम स्वच्चता के संकल को याद रखें। कुछ दिन बाद थी पाँच जून को विश्व परियावरन दीजवस के रूप में मनाता है। परियावरन को लेकर हमें अपने आसपास की सकारत पर भ्यान चलानी चाहिए और ये निरंतर करने वाला काम है। आप इस बार सब को साथ जोड़कर स्वच्चता और रुक्षा रुपन के लिए कुछ प्रयास जरूर करें। आप खुद भी प्रेड लगाईए और दूसरों को भी प्रेडित करें। मेरे प्यारे देशवासियों अगले महिने 21 जून को हम आठवा अंतराष्टिय योगदिवस मनाने वाले हैं। इस बार योगदिवस की थीम है योगा फर हुमेनिटी। मैं आप सभी से योगदिवस को बहुत ही उत्सा के साथ मनाने का आग्रह करूंगा। हाँ करोना से जुड़ी जरूरी सावधानिया भी बरते वैसे अब तो पूरी दुनिया में करोना को लेकर हालत पहले से कुछ बहतर लग रहे हैं। अधिक से अधिक वैक्शिनेशन कवरेज की वजह से अब लोग पहले से कहीं ज़्यादा बाहर भी निकल रहे हैं। इसलिए पूरी दुनिया में योग दिवस को लेकर काफी तयारियां भी देखने को मिल रही हैं। कोरोना महामारी ने हम सभी को ये ऐसास भी कराया है कि हमारे जीवन में स्वास्त का कितना अधिक भात्व हैं और योग इसमें कितना बड़ा माध्यम है। लोगे महसूस कर रहे हैं कि योग से physical, spiritual और intellectual well-being को भी कितना बढ़ावा मिलता है। विश्व के top business person से लेकर, film और sports personalities तक, students से लेकर सामान्यमान्वी तक, सभी योग को अपने जीवन का अभिन अंग बना रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि दुनिया भर में योग की बड़ती लोगप्रियता को देखकर, आप सभी को बहुत अच्छा लगता होगा। साथियों, इस बार देश विदेश में योग दिवस पर होने वाले कुछ बेहत इनोवेटिव उधारों के बारे में मुझे जानकारी मिली है। इनी में से एक है गार्डियन रिंग, एक बड़ा ही यूनिक प्रोग्रेम होगा, इसमें मुमेंट अफ सन को सेलिबरेट किया जाएगा, यानि सूरज जैसे जैसे यात्रा करेगा, धर्ती के अलग-अलग हिस्सों से हम योग के जरिये उसका स्वागत करेंगे। अलग-अलग देशों में इन्डियन मिशन्स वहां के लोकल टाइम के मुताबिक सूर्योधय के समय योग कारिकम आयोजित करेंगे। एक देश के बाद दूसरे देश से कारिकम शुरू होगा, पूरव से पस्चिम तक निरंतर यात्रा चलती रहेगी, फिर ऐसे ही यागे बढ़ता रहेगा। इन कारिकमों की स्ट्रीमिंग भी इसी तरह एक के बाद एक जुड़ती जाएगी, यानि ये एक तरह का रिले योगा स्ट्रीमिंग इवेंट होगा, आप भी इसे जरूर देखिएगा। साथियों, हमारे देश में इस बार अमरित महोत्षव को ध्यान में रखते हुए, देश के 75 प्रमुख स्थानों पर भी अंतराष्ट्य योग दिवस का आयोजन होगा। इस अवसर पर कही संगठन और देश्वासी ने अपने अपने स्तर पर अपने अपने ख्षेत्र की खास जगाओं पर कुछ न कुछ इनोवेटिव करने की तैयारी कर रहे हैं। मैं आपसे भी या आग्रा करूँगा। इस बार योग दिवस मनाने के लिए आप अपने शहर, कस्बे या गाओं की किसी ऐसी जगर चुने जो सबसे खास हो ये जगर कोई प्राचिन मंदीर और परियटन केदर हो सकता है। या फिर किसी प्रसिद नदी, जील या तालाव का खिनारा भी हो सकता है। इससे योग के साथ साथ आपके छेतर की पहचान भी बढ़ेगी और परियटन को भी बढ़ावा मिलेगा। इस समय योग दिवस को लेकर 100-day countdown भी जा रही है। या यूँ कहें कि नीजी और सामाजिक प्रयासों से जुड़े कारिकम तीन महने पहले ही शुरू हो चुके हैं। जैसा कि दिल्ली में सौवे दिन और पिचतरवे दिन के countdown प्रोग्रेम होए हैं। वहीं असम के सीवसागर में 50 वे और हैदराबाद में 25 वे countdown इवेंट प्रावजित किये गए। मैं चाहूंगा कि आप भी अपने हाँ अभी से योग दिवस की तैयाजिया शुरू कर दिजिए। ज्यादा से ज्यादा लोकों से मिढ़िए। हर किसी को योग दिवस के कारिकम में जुड़ने के लिए आगरह कीजिए। प्रेलित कीजिए। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी योग दिवस में बढ़ चट कर गहिस्सा लेंगे, साथ ही योग को अपने दैनिक जीवन में भी अपनाएंगे। साथियों कुछ दिन पहले मैं जापान गया था। अपने कई कारिकमों के बीच मुझे कुछ शांदार सच्छियतों से मिले का मोका मिला। मैं मन की बात मैं आप से उनके बारे में चर्चा करना चाहता हूँ। वे लोग है तो जापान के, लेकिन भारत के प्रती इनमें गजबकन लगाव और प्रेम है। इनमें से एक है हिरोशी कोई के जी जो एक जाने माने आर्ट डिरेक्टर है। आपको ये जानकर बहुत ही खुशी होगी कि इन्होंने महाभारत प्रोजेक को डायरेक किया है। इस प्रोजेक के शुरुआत कमबोडिया में हुई थी और पिछले नव सानों से ये निरंतर जारी है। हिरोशी कोई के जी हर काम बहुत ही अलग तरीके से करते हैं। वे हर साल एशिया के किसी देश की यात्रा करते हैं और वहाँ लोकल आर्टिस्ट और मिजिशन्स के साथ महाभारत के कुछ हिस्सों को प्रोडिश करते हैं। इस प्रोजेक के माध्यम से उन्होंने इंडिया, कमबोडिया और इंडोनेसिया सही नव देशों में प्रोडक्शन किये हैं और स्टेज परफॉर्मंस रिदी हैं। हिरोसी कोई के जी उन कलाकारों को एक साथ लाते हैं जिनका क्लासिकल और ट्रेडिस्टन एशियन परफॉर्मिंग आर्ट में डाइवर्स बैक्राउंड रहा है। इस वज़े से उनके काम में विविद रंग देखने को मिलते हैं। इंडोनेशिया, थाइलेंड, मलेशिया और जापान के परफॉर्मर्स जावा नूत्य, बाली नूत्य, थाई नूत्य के जरिये इसे और आकरशक बना देते हैं। खास बात ये हैं कि इसमा प्रत्यक परफॉर्मर अपनी ही मात्रु भाशा में बोलता है और कोरियोग्राफी बहुत ही खुबसूरती से इस विविदता को प्रदर्शित करती हैं। और मुजिक की डाइवर्सिटी इस प्रोडक्शन को और जिवन बना देती है। उनका उदेश इस बात को सामने लाना है कि हमारे समाज में डाइवर्सिटी और को एक्जिस्टन्स का क्या महत्व हैं। और शांति का रूप वास्तों में कैसा होना चाहिए। इनके अलावा में जपान में जिन अन्य दो लोगों से मिला वे हैं आच्सुसी माच्सुओ जी और केंजी योशी जी। ये दोनों ही टैम प्रोडक्शन कंपनी से जुड़े हैं। इस कंपनी का समन रामायन की उस जापानिस एनिमेशन फिल्म से हैं जो 1993 में रिलिज हुई थी। ये प्रोडेक्श जपान के बहुती मशूर फिल्म डारेक्टर यूगो साकोजी से जुड़ा हुआ था। करीब 40 साल पहले 1983 में उन्हें पहली बार रामायन के बारे में पता चला था। रामायन उनके रदे को छूग गई। जिसके बाद उन्होंने इस पर गहराई से रिसर्च शुरू कर दी। इतना ही नहीं। उन्होंने जापानी भाषा में रामायन के दस वर्जन्स पढ़ डाले। और वो इतने पर ही नहीं रुके। वे इसे एनिमेशन भी उतारना चाहते थे। इसमें इंडियन एनिमेटर्स ने भी उनकी काफी मदद की। उन्हें फिल्म में दिखाए गए भारतिये रित्रिवाजों और परंपराओं के बारे में गैड़ किया गया। उन्हें बताया गया कि भारत में लोग धोती कैसे पहनते हैं, साड़ी कैसे पहते हैं, बाल कैसे बनाते हैं, बच्चे परिवार के अंदर एक दुसरे का मान सम्मान कैसे करते हैं, आश्रिवार की प्रमपरा क्या होती हैं, प्राता उठ करके अपने घर के जो सीनियर है उनको प्रणाम करना, उनके आश्रिवार लेना, ये सारी बाते हैं, अब 30 सालों के बाद ये एनिमेशन फिल्म फिर से 4K में रीमास्टर की जा रही है, इस प्रोजेक्ट के जल्द ही पुरा होने के संभावना है, हमसे हजारों किलोमेटर दूर जपान में बैठे लोग, जो ना ह हमारी परंपराओं के बारे में उतना जानते हैं, उनका हमारी संस्कृति के लिए समर्पन, ये स्रद्धा, ये आदर बहुती प्रस्वंशनी है, कौन हिंदुस्तानी इस पर गर्व नहीं करेगा, मेरे प्यारे देश स्वास्चियों, स्वासे उपर उठकर समाज की सेवा का मंत्र, सेल्फ और सुसाइटी का मंत्र हमारे संस्कारों का हिस्सा है, हमारे देश में अंगिनत लोग इस मंत्र को अपना जीवन दे बनाए हुए है, मुझे आंतर प्रदेश में मरकापुरम में रहने वाले एक साथी, राम भुपार्ण रेडी जी के बारे में जानकारी मिली है। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि रामभुपान रेडी जी ने रिटार्मेंट के बाद मिलने वाली अपनी सारी कमाई बेटियों की सिख्षा के लिए दान कर दी हैं। उन्होंने करीब करीब सो बेटियों के लिए सुकन्या समरुद्धी योजरा के तहर खाते खुलवाए और उसमें अपने पचीस लाग से जानदा रुपिये जमा करवा दिये। ऐसे ही सेवा का एक और उदाहन यूपी में आगरा के कचोरे गाउं का है। कापी साल से इस गाउं में मीठे पानी की किल्लत थी। इस बीच गाउं के एक किसान कुमर्सी को गाउं से 6-7 किलोमेटर दूर अपने खेत में मीठा पानी मिल गया। ये उनके लिए बहुत खु खेत से गाउं तक पानी ले जाने के लिए 30-32 लाक रुपिय चाहिए थे। कुछ समयबार कुमर्सी के छोटे भाई शामसी सेना से रेटायर होकर गाउं आए तो उन्हें ये बात पता चली। उन्होंने रेटायरमेंट पर मिली अपनी सारी धनरासी इस काम के लिए सौप और खेत से गाउं तक पाइपलाइन बिछा कर गाउं वालों के लिए मिठा पानी पहुचाया। अगर लगन हो अपने कर्तव्यों के प्रति गंबीरता हो तो एक व्यक्ति भी कैसे पूरे समाज का भविश्व बदल सकता है ये प्रयात इसकी बिड़ी प्रेना है। हम कर्तव विपत पर चलते हुए ही समाज को ससक्त कर सकते हैं, देश को ससक्त कर सकते हैं। आज हादि के इस अमरित महोसों में यही हमारा संकल्ग होना चाहिए और यही हमारी साधना भी होनी चाहिए और जिसका एक ही मार्ग है कर्तव्या, कर्तव्या और कर्तव्या मेरे प्यारे देश स्वांशियों, आज मन की बात में हमने समाज से जुड़े कई महत्वपुन विश्यों पर चर्चा की, आप सब अलग-अलग विश्यों से जुड़े महत्वपुन सुजाओ मुझे बेचते हैं और उनी के आधार पर हमारी चर्चा आगे बढ़ती है, मन की में आप सामिन हो रहे हैं, उनके बारे में भी मुझे जुरूर बताईए, नमो एप और माय गौपर मुझे आपके सुजाओं का इंतजार रहेगा, अगली बार हम एक बार फिर मिलेंगे, फिर से देश वास्यों से जुड़े, ऐसा ही विश्यों पर बाते करेंगे, आप अ देने का अपना मानवी दाईत्व भी निबाते रहें, यह जरूर याद रखेगा, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अनवाद का फुले पर सारण आप सुन सकते हैं, रात आठ बजे, आकाश्वाद।